संत राम सिंह की आत्महत्या के बाद जहां शोक की लहर है, वहीं किसान समितियां व अन्य संगठन सरकार पर केस दर्ज कराने की मांग कर रहे हैं। किसान समितियां व अन्य संगठनों के द्वारा कहा जा रहा है कि संत राम सिंह ने सरकार की नीतियों के खिलाफ पत्र लिखकर आत्महत्या की है, इसीलिए सरकार पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए। आपको बता दें कि हरियाणा के हिसार में अखिल भारतीय किसान मजदूर समन्वय व संघर्ष समिति ने मांग की है कि किसान आंदोलन के तहत संत राम सिंह की मृत्यु के मामले में केंद्र सरकार के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। समिति के संयोजक सतबीर सिंह पुनिया के अनुसार जब भी कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है और पत्र लिखकर आत्महत्या के लिए जिम्मेदार का नाम लिखता है तो पुलिस उसके खिलाफ कार्यवाही करती है। ऐसे ही संत राम सिंह ने सरकार की नीतियों के खिलाफ पत्र लिखकर आत्महत्या की है, ऐसे में सरकार के खिलाफ केस दर्ज होना चाहिए। उन्होंने यह बात हिसार में जाट धर्मशाला में अखिल भारतीय किसान मजदूर समन्वय व संघर्ष समिति के बैनर तले आयोजित एक बैठक के दौरान कही। बताते चले कि यह बैठक किसान आंदोलन के लिए हिसार इकाई की आगे की तैयारियों पर चर्चा करने के लिए आयोजित की गई थी। भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश महासचिव दिलबाग सिंह ने कहा कि संत राम सिंह की मृत्यु बहुत दुखद है। किसान आंदोलन के तहत संत राम सिंह सहित अन्य जितने भी किसान अब तक अपना जीवन गंवा चुके हैं, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए 20 दिसंबर को जिला स्तर पर कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि किसानों का संघर्ष जारी रहेगा।
और अब जो अगली जो कार्रवाई है वो इस समन्वय समिति के हिसाब से ही आगे चलेगी और ऊपर के आदेश आएंगे उसी हिसाब से कार्रवाई होती रहेगी। अब 20 तारीख को जो हमारे किसान शहीद हुए हैं, जैसे हमारे बाबा जी अभी जो सुसाइड नोट की बात कर रहे थे अभी, और अन्य हमारे जो किसान साथी वहाँ शहीद हुए हैं, उनका 20 तारीख को 11 बजे अपने जिला मुख्यालय के ऊपर श्रद्धांजलि सभा करेंगे, उसमें श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। और अन्य संगठन है वो भी इस कड़ी में कोई 2 बजे का है, कोई 5 बजे का है। तो इस तरह से जो किसानों के साथ ज्यादती हुई है, तीनों जो काले कानून जो कानून बन चुके हैं अभी, उनके विरोध में ये स्वरूप चला हुआ है सारा सिस्टम। और जैसे आप पूछ रहे थे कि भाई उनकी आत्महत्या के बारे में, आत्महत्या बड़े दुर्भाग्यपूर्ण बात है ये। ऐसी स्थिति क्यों पैदा हुई, क्यों पैदा होने इन सरकारों ने? ये सारी की सारी सरकार दोषी है, चाहे सेंटर की हो चाहे हरियाणा प्रदेश की हो। इन्होंने किसानों को सुध नहीं ले रही है बिल्कुल भी, किसानों के बारे में कुछ नहीं सोच रहे। अरे इतनी जनता वहाँ किसानों से संबंधित सारे ही हैं, 65% खेती करते हैं, लेकिन यहाँ 80-85% उससे प्रभावित हैं, लेकिन ये कोई सुध नहीं ले रहे। किसान सर्दी के अंदर वहाँ बैठे अपनी मांग मनवाने के लिए, अपने हकों की लड़ाई लड़ने के लिए, लेकिन ये सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही। किसान कितने हर रोज दो तीन दो तीन किसान मर रहे हैं, कोई सर्दी से मर रहा है, कोई आत्महत्या कर रहा है। तो इनको सोचना चाहिए, परमात्मा इनको सद्बुद्धि दे इस मोदी साहब को, और ये तुरंत जो है हमारी सारी की सारी मांगे मानने। अब जो हमारी समन्वय समिति बनी है, समन्वय समिति के हिसाब से बाकी सारी कार्रवाई जो ऊपर के आदेश आएंगे उसी हिसाब से संघर्ष जारी रहेगा। और जो कमेटी के बारे में बता ही दिया कि हमारी यहाँ की कमेटी बनी हुई है और कोर कमेटी भी आज बना ली है 21 सदस्यीय, और फिर हल्का वाइज सराउंडिंग के गाँव की वो 11-11 व्यक्तियों की कमेटी बना के लोगों को जागरूक किया जाएगा और उसी हिसाब से आंदोलन की रूपरेखा जो है ऊपर के आदेश अनुसार वो की जाएगी कि आगे की प्रक्रिया कैसे चलानी हमने, किस प्रकार से हमने वहाँ जाना है, किस प्रकार से हमने वहाँ किसानों की सहायता करनी है। ट्रैक्टर में जाएंगे या अपने अपने साधन से जाएंगे या पैदल जाएंगे, जैसे भी आगे आदेश मिलेंगे उस हिसाब से कार्रवाई चलती रहे और संघर्ष जारी रहेगा जब तक किसान के तीनों काले कानून रद्द नहीं हो जाते, किसान ऐसे संघर्षरत रहेगा।
आज हमारी ये जिला सत्र की कार्यकारिणी की मीटिंग हुई है और जिसके अंदर 35, 36, 37 मेंबर जो पहले हमने वहाँ जिस दिन धरना था उस दिन फाइनल किए थे, सभी ने अपने अपने विचार रखे हैं और हमने 21 सदस्यीय कमेटी जिला सत्र की बना ली है और उसके लिए आगे हल्का वाइज हम 11 आदमियों की कमेटी बनाएंगे जो आगे का सारा कार्यभार देखेंगे। आंदोलन की जो रूपरेखा तैयार होगी वो सारे की सारी जैसा दिशा निर्देश ऊपर से आएगा उसको लागू करेंगे और उसके अतिरिक्त भी जो भी कमेटी निर्णय लेगी उसको जिला स्तर पर भी हम अलग से लागू करेंगे।
तो सर ये जो कमेटी है किस प्रकार से जो आपका जो आंदोलन में भागीदारी करेगी, या क्या जिला स्तर के ऊपर ही प्रदर्शन वगैरह करेगी या?
जैसा मैंने पहले बताया है, जो दिशा निर्देश ऊपर का होगा सबसे पहले तो वो लागू किया जाएगा और अगर हम कोई कठिनाई या कोई ऐसा निर्णय हम लेते हैं जो सरकार को भी पता लगे कि भाई हाँ हम अलग से भी कर सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं, वो तो होगा ही होगा 100% जो हमारा हाई कमांड का जो ऑर्डर होगा उसके अतिरिक्त हमारी मीटिंग होती रहेगी और जो भी सुझाव आते रहेंगे उसी हिसाब से जिला स्तर के ऊपर अलग से भी हम अपने निर्णय लेते रहेंगे।
सर कमल गुप्ता जी का कहना है कि भाई किसानों के को जो ये तीन कानून बनाए हैं ये इनके हित में ही है, ऐसे ही बैठे हैं किसान तो।
मैं आपके माध्यम से गुप्ता जी से विनम्र प्रार्थना करता हूं कि वो समय रख लें और हमारे जिला सत्र के जो भी नेता हैं, हमारे जो अग्रणीय हैं, वो उनको बता देंगे क्या नुकसान है और गुप्ता जी हमें बता दें क्या फायदा है, और अगर फायदा होगा तो हम मान लेंगे। अरे भाई अपने फायदे की चीज कौन नहीं चाहता। हम अपना नुकसान करके ने दिल्ली और बहादुरगढ़ और सोनीपत की सड़कों में बैठने थोड़े गए हैं, हम तो अपनी फसल और नस्ल बचाने के लिए गए हैं। अगर फायदा हो तो हम अब से पहले धन्यवाद कर देते। हमारे बच्चे, हमारे भाई कृषि के अंदर PhD हैं, IAS हैं, IPS हैं, जनरल हैं, कर्नल हैं। हमने सभी से सुझाव लिया है, जो टॉप की टैलेंट हैं हमने उनसे सुझाव लिया है। उसके बाद हमारे नेतृत्व ने हमारा एक एजेंडा भेजा और उसके ऊपर उनसे सवाल किए गए। आज तक उन सवालों का जवाब नहीं दे पाई है सरकार। उनके पास बड़े बड़े IAS हैं, सेक्रेटरी हैं, लेकिन बिंदु वाइज उन्होंने आज तक कोई भी जवाब नहीं दिया है। और जो उन्होंने हमारे पास भेजे थे, हमारी कोर में हमारे जो नेतृत्व हैं उनने हर बात का जवाब दे दिया है। उनके पास कोई जवाब ही नहीं है। तमिलनाडु से या महाराष्ट्र से एक लड़की आई है, उसने 5 या 7 क्वेश्चन किए, ना तो उनके सेक्रेटरी जवाब दे पाए, ना उनका मंत्री समूह दे पाया। क्यों? धरातल की बात का जो है ना किसान को पता है, वो धरातल पर ना जाके जो एसी कमरों में बैठ करके नीति निर्धारित करते हैं, जो अभी तक करते आए हैं, वो सिर्फ उसके आधार पर बात कर रहे हैं। अगर धरातल के ऊपर कोई भी हमारे छोटे से छोटे कार्यकर्ता से भी बात करना चाहता है तो उसको हम समझा देंगे कि हमारा क्या क्या नुकसान है। अगर वो हमारे को समझा देते कि भाई ये फायदा फायदा, हम फायदे खातिर बैठे हैं, तो जहाँ तक आपने गुप्ता जी को कहा, आप कह दीजिए हमारा मंच किसी भी लेवल के ऊपर बहस के लिए तैयार है।
सर, एक संत राम सिंह ने जो कल सुसाइड कर लिया था, तो इसको लेकर के आपका क्या?
बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, हम उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा? उसने हृदय की पीड़ा दर्शाई है। कोई चाव में आत्महत्या नहीं करता। कैसे हालात पैदा कर दिए मोदी ने। वो कोई भूखमरी से थोड़ा ही मरा है। इस व्यवस्था से दुखी होकर के उसे सुसाइड करना पड़ा और उसको अपने जो सुसाइड नोट में है उन्होंने बड़ा क्लियर उजागर किया है। इसके बाद हम ये कहते हैं कि राज्य सरकार और केंद्रीय सरकार के ऊपर इसका मुकदमा बनना चाहिए। जैसा सुसाइड नोट होता है, आमतौर पर अगर किसी का नाम लिख दिया जाता है तो उसी टाइम उसको उठा के जेल में दे देते हैं। अभी तक प्रशासन ने और शासन ने क्या किया है जिस वजह से आत्महत्या की, और उसके लिए जो जिम्मेवार है सरकार है, वो हरियाणा सरकार भी है, केंद्रीय सरकार भी है, उसके ऊपर मुकदमा चले और उनको अंदर करें।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.